नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग UPSC और state PCS prelims को ध्यान में रखते हुए एक क्लासें ली जा रही हैं आपकी, और इन क्लासों में आप देखिए कि आपका इतिहास भी कवर किया जाएगा, भूगोल भी कवर किया जाएगा, संविधान भी कवर किया जाएगा, अर्थव्यवस्था भी कवर की जाएगी और विज्ञान भी कवर किया जाएगा। यानी कि आप कहिए कि प्रीलिम्स का पहला पेपर होता है ना, जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट के नाम से जानते हैं। इसमें आप देखिए कि जितने भी आपके क्वेश्चंस आते हैं, जिस भी सब्जेक्ट से आपके क्वेश्चंस आते हैं, उन सभी सब्जेक्टों को कवर करवाया जाएगा। और आप लोग भी अगर UPSC यानी कि सिविल सर्विस या फिर आप देखिए state PCS की तैयारी कर रहे हैं या फिर करने के बारे में सोच रहे हैं, तो ये सभी क्लासें आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली हैं। और मुझे लगता है कि इनसे आपको प्रीलिम्स में काफ़ी फ़ायदा होगा और आपका बेस मजबूत भी होगा और आप देखिए मुख्य परीक्षा में जिससे आपको फ़ायदा मिल सकेगा। आपने देखा होगा कि लास्ट क्लास में हम लोगों ने आपके गुप्त काल के बारे में बात की थी, गुप्त साम्राज्य के बारे में बात की थी, और इसके लिए एक आपकी सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है UP UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। उसी में आपकी सभी क्लासें पड़ी रहेंगी। ठीक है, आज हमें बात करनी है गुप्तोत्तर काल के बारे में। और आप देखेंगे कि छठी शताब्दी ईसा ईस्वी के मध्य अर्थात 550 ईस्वी, देखिए एडी चलने लगा है, अब ईसा पूर्व खत्म हो गया है। ठीक है, तो आप लोगों को यह भी थोड़ा याद रखना चाहिए। तो 550 से ईस्वी के आसपास गुप्त साम्राज्य पूर्ण रूपेण छिन्न भिन्न हो जाता है। यानी कि आप सभी जानते हैं कि जब देखिए कोई भी साम्राज्य है उसके शासक अगर कमजोर पड़ने लगते हैं तो उसका खात्मा होना निश्चित हो जाता है, और जिससे एक बार फिर से भारतीय राजनीति में विकेंद्रीकरण और विभाजन की प्रवृत्तियों को प्रोत्साहन मिला और परिणाम स्वरूप उत्तर व पश्चिम भारत की राजनीति में विभिन्न स्थानीय शक्तियों का उत्कर्ष हुआ और जो आपस में एक दूसरे से संघर्ष रह, रहते थे और इन सभी नवोदित राज्यों की राजनीतिक व्यवस्था लगभग एक जैसी थी। हर्ष ने एक सुदृढ़ प्रशासनिक ढांचा तैयार किया और लगभग आप देखेंगे 40 वर्षों तक एक विस्तृत क्षेत्र पर सुदृढ़ता के साथ इसने शासन भी किया, किंतु विघटन विघटनकारी तथ्यों पर वह भी अंकुश ना लगा सका और इस समय के प्रमुख क्षेत्रीय राज्य थे। इन्हें आप लोग देखिएगा, एक तरह से आप लोग हमारे देश की राजनीति को समझ लीजिए। आप सभी जानते हैं कि एक लंबे समय तक कांग्रेस का एक छत्र राज्य रहा। उसके बाद आपने देखा है कि क्षेत्रीय पार्टियां उभरी और कांग्रेस का पतन हुआ, इन क्षेत्रीय पार्टियों ने मिलकर सरकार बनाई केंद्र में, समझ रहे हैं आप लोग, गठबंधन की सरकार। फिर आप देखिए बीजेपी अब उभर के सामने आ गई आपके सामने। अब आप देखेंगे बीजेपी का कभी पतन होगा, उसके बाद छोटी छोटी पार्टियां फिर से उभर के आएंगी, फिर आप देखेंगे कोई एक बड़ी सत्ता आ जाएगी। ठीक है, तो ये इसी तरह से आप लोग उदाहरण के लिए समझ सकते हैं।
इसमें आप देखेंगे तो वल्लभी का मैत्रक वंश और मालवा का ओलिकर वंश, कन्नौज का मौखरी वंश, मगध का उत्तरगुप्त वंश, बंगाल का गौड़ राज्य और थानेश्वर का पुष्पभूति या वर्धन वंश। आप देखेंगे वल्लभी का मैत्रक वंश और ये 475 से लेकर 770 ईस्वी तक रहता है। गुप्त सम्राट स्कंदगुप्त की मृत्यु के बाद सौराष्ट्र प्रांत गुप्तों की अधीनता से स्वतंत्र हो गया और परवर्ती गुप्त शासक बुद्ध गुप्त के शासनकाल में प्रमुख मैत्रक सरदार भट्टारक ने 475 ईस्वी में के आसपास सौराष्ट्र में मैत्रक वंश की स्थापना की और वल्लभी को अपनी राजधानी बनाया था। वल्लभी को इसने अपनी राजधानी बनाया। अगर आपसे पूछे कि वल्लभी का मैत्रक वंश का संस्थापक कौन था तो इसका भट्टाटार्क, ठीक है, और वल्लभी इसकी राजधानी थी। द्रोण सिंह इस वंश का पहला शासक हुआ जिसने महाराजा महाराज की उपाधि धारण की थी। मैत्रकों में ध्रुवसेन प्रथम, ध्रुवसेन द्वितीय दो शक्तिशाली शासक भी हुए और मैत्रकों का सबसे शक्तिशाली शासक हुआ ध्रुवसेन द्वितीय, जो हर्ष का दमाद व समकालीन राजा था। यह हर्ष के प्रयोग प्रयाग सम्मेलन में भी शामिल हुआ था और इसी के समय चीनी यात्री ह्वेनसांग ने वल्लभी की यात्रा भी की थी और जिसने बौद्ध धर्म एवं शैक्षणिक केंद्र के रूप में वल्लभी की प्रशंसा भी की हुई थी। मैत्रकों के शासनकाल में वल्लभी की वही महत्ता थी जो गुप्तों के शासनकाल में नालंदा की थी। और मैत्रक शासक बुद्ध मतानुयायी थे और मैत्रकों ने आप देखेंगे बड़ौदा, सूरत, पश्चिमी मालवा तक अपने राज्य का विस्तार किया था। और इस वंश का अंतिम शासक हुआ शिलादित्य सप्तम और इस शिलादत्त शिलादित्य सप्तम की हत्या कर सात सौ सड़सठ के आसपास अरब आक्रमणकारियों ने इस वंश का को समाप्त कर दिया था। तो इस वंश के अंतिम शासक के बारे में याद रखा करिएगा। फिर आप देखेंगे मालवा का ओलिकर वंश आता है, ये 528 से लेकर 543 ईस्वी तक रहता है, एडी तक। गुप्तों की शक्ति को हूणों के समान गहरा आघात पहुँचाने वाला मालवा का ओलिकर वंश ये सम्राट यशोधर्मन था और वस्तुतः यह एक शक्तिशाली शासक था और परंतु इसका उत्थान और पतन बहुत कम समय में, क्या बहुत कम समय में इसका पतन उत्थान हो गया। और मंदसौर प्रशस्ति से इसे इंद्र, इसे जनेन्द्र कहा गया और जिसने समस्त उत्तर भारत में अपना प्रभुत्व स्थापित करने के उपलक्ष्य से में 532 विजय स्तंभों की स्थापना भी करवाई थी। इसने हूण शासक मिहिरकुल को पराजित किया था और अपनी राजधानी मंदसौर को बनाया था। मंदसौर प्रशस्ति में यशोधर्मन का चित्रण उत्तर भारत के चक्रवर्ती शासक के रूप में किया गया है। फिर आप देखेंगे कन्नौज का मौखरी वंश होता है और मूलतः गया के निवासी मौखरियों ने मगध या पाटलिपुत्र के स्थान पर, पर अपनी राजनीतिक गतिविधियों का प्रमुख केंद्र कन्नौज को बनाया।
और इस प्रकार का पाटलिपुत्र अपना राजनीतिक महत्व खो चुका था और इसकी जगह अब कन्नौज ने ले ली थी, जहां पर कालांतर में आप देखेंगे प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट शासकों के मध्य कन्नौज को लेकर त्रिपक्षीय संघर्ष भी हुआ था। ये भी कई बार आप देखते हैं पूछ लेता है कि त्रिपक्षीय संघर्ष में कौन कौन से वंश शामिल थे, प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट। और गया के समीप बराबर समूह के लोम लोमस ऋषि की गुहा से मुखरियों के तीन आरंभिक शासकों यज्ञ वर्मा, सरदुल वर्मा, अनंत वर्मा का उल्लेख मिलता है। ये सभी आरंभिक शासक गया के निकटवर्ती क्षेत्र में गुप्तों के अधीनस्थ शासक थे। और कन्नौज की प्रधान शाखा का पहला शक्तिशाली शासक ईशान वर्मा था और जिसने अपने नाम से सिक्के चलवाए थे। ईशान वर्मा की व्यक्तित्व व कीर्ति कृतित्व की जानकारी रवि शांति विरचित हरदा प्रशस्ति से मिलती है। ईशान वर्मा का पुत्र सर्व वर्मा ने उत्तर गुप्त शासकों को पराजित कर मगध पर अधिकार कर लिया था और इस वंश का अंतिम महान शासक अवंती वर्मा हुआ और जिसके समय में प्रभाकर वर्धन ने अपनी पुत्री राजश्री का विवाह ग्रह वर्मा के साथ कर दिया था। और वर्धन एवं मुखरियों के मध्य बढ़ती मैत्री ने गौड़ शासक शशांक तथा उत्तर गुप्त शासकों को संगठित होने का मौका दिया। प्रभाकर वर्धन की मृत्यु के बाद देवगुप्त ने कन्नौज पर आक्रमण कर ग्रह वर्मा की हत्या कर दी थी और राजवर्धन ने देवगुप्त को मार डाला, परंतु देवगुप्त के मित्र शशांक ने धोखे से राजवर्धन को मार डाला और बाद में हर्ष ने वर्धन एवं मौखरी राज्य को एक करके कन्नौज पर शासन करना प्रारंभ किया। फिर आप देखेंगे बंगाल का गौड़ राज्य। गुप्तोत्तर काल में भारत के पूर्व पूर्वी क्षेत्र में बंगाल में गौड़ राज्य का उदय हुआ। वहां का शासक शशांक हर्ष का समकालीन था और जिसके रोहतासगढ़ के अभिलेख में उसकी समाधि महासामंत उत्कीर्ण है। उसकी अभिलेख में उसकी उपाधि महासामंत महासामंत उत्कीर्ण है। शशांक तत्कालीन मौखरी शासक का सामंत था, लेकिन बाद में सामंत ने सामंत से सम्राट की स्थिति में पहुंच गया था। उसने गौड़ एवं मगध पर अधिकार करके कर्ण सुवर्ण को अपनी राजधानी बनाया था। और शशांक की प्रतिद्वंदिता मौखरियों और वर्धन दोनों से थी और जिसके लिए उसने उत्तर गुप्त शासक देवगुप्त से मित्रता स्थापित की। राजवर्धन द्वारा देवगुप्त की हत्या शशांक के लिए खुली चुनौती थी और अतः उसने आप देखेंगे कि धोखे से राजवर्धन की हत्या कर दी थी। हर्षवर्धन ने शशांक को पराजित कर अपने राज्य में रहने के लिए बाध्य कर दिया था और 619 से 20 ईस्वी में आप देखेंगे शशांक की मृत्यु के बाद हर्ष ने उसके राज्य का अधिग्रहण कर लिया था। नरेंद्र गुप्त के नाम से विख्यात शशांक शैव शैव धर्मानुयायी था और हैनसांग ने उसे बौद्ध संग्राहक के रूप में वर्णित किया। उसने बौद्ध में गया कि बौद्धि वृक्ष को कटवाकर गंगा में फेंकवा दिया था। तो ये भी शशांक ने, ठीक है। और एक मंदिर में बौद्ध की प्रतिमा विस्थापित कर शिव की प्रतिमा स्थापित की थी। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए।
तो शशांक ये था। फिर आप देखेंगे मगध का उत्तर गुप्त वंश ये 480 से लेकर 730 ईस्वी तक रहा, एडी तक। साम्राज्यवादी गुप्तों के भग्नावशेष पर उदित उत्तर भारतीय राज्यों में उत्तर गुप्त भी प्रमुख थे। मगध में उत्तर गुप्त का संस्थापक कृष्णगुप्त था और हर्षगुप्त ने हूणों को पराजित करने में परवर्ती गुप्त शासक भानुगुप्त की सहायता की थी। कुमारगुप्त इस वंश की का शक्तिशाली शासक था जिसने इस वंश का को सामंत स्थिति से मुक्त कराया था। और कुमारगुप्त ने मौखरी शासक ईशान वर्मा को पराजित कर मगध पर अधिकार भी कर लिया था। दामोदर गुप्त के काल में मौखरियों ने पुनः मगध पर अधिकार कर लिया था। उत्तर गुप्त शासक मालवा के आसपास में सीमित रह गए। और हर्ष के बाद आप देखेंगे गुप्तों की मगध शाखा ने उत्तर भारत के बहुत बड़े क्षेत्रों पर अपना आधिपत्य कायम किया और इस वंश का सबसे प्रतापी शासक था आदित्य सेन। और इसने अपने राज्य का विस्तार उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य और उत्तरी बंगाल तथा बंगाल की खाड़ी तक किया था। इसने वैदिक धर्म को प्रश्रय दिया और तीन अश्वमेध यज्ञ भी करवाए थे। हर्षोत्तर काल में आदित्य सेन उत्तरी भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था और जीवित गुप्त द्वितीय इस वंश का अंतिम शासक था। ठीक है, और ये आपके वंश हो गया, राजधानी हो गई, संस्थापक हो गया। वल्लभी का मैत्रक वंश, ये इसकी राजधानी वल्लभी हो गई, इसका संस्थापक भट्टा भट्टारक हो गया। मालवा का ओलीकर वंश, मंदसौर इसकी राजधानी थी, यशो धर्म इसका संस्थापक था। कन्नौज का मौखरी वंश, कन्नौज इसकी राजधानी थी, हरिवर्मा इसका संस्थापक था। मगध का उत्तर गुप्त वंश, मगध थी इसकी राजधानी और कृष्णगुप्त इसका क्या था, संस्थापक। बंगाल का गौंड राज कर्ण सुवर्ण इसका इसकी राजधानी थी और शशांक नरेंद्र गुप्त इसका संस्थापक था। थानेश्वर का पुष्यमित्र पुष्यभूति या वर्धन वंश और स्थाणु विश्व स्थाणु स्थाणु विश्ववर कन्नौज इसकी राजधानी थी, पुष्यभूति नरवर्धन इसका संस्थापक था। ये आप देखेंगे पुष्यभूति वंश का वर्धन, पुष्यभूति वंश या फिर वर्धन वंश, वर्धन वंश के इतिहास को जानने का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत साहित्यिक रचनाएं हैं और इनमें इनमें पहला स्थान बाणभट्ट बाणभट्ट विरचित ग्रंथ हर्ष हर्षचरित हो गई, कादम्बरी हो गई, चंडी शतक हो गई आदि हैं। हर्षचरित वर्धन इतिहास का प्रमुख साहित्यिक स्रोत है। ऐतिहासिक विषयों पर सर्वप्रथम गद्य काव्य लिखने का प्रयास हर्षचरित ने ही में ही किया गया था और इसी प्रकार कादम्बरी में से हर्षकालीन सामाजिक तथा धार्मिक जीवन का वृतांत प्राप्त होता है। हर्ष ने स्वयं तीन नाटकों प्रियदर्शिका, रत्नावली तथा नागानंद की रचना की थी, जिससे से तत्कालीन समाज और संस्कृति के बारे में जानकारी मिलती है। विदेशी यात्रियों में हैनसांग का विवरण सीयू की प्रमुख है, जो हर्षकालीन राजनीतिक और सांस्कृतिक जीवन के अध्ययन का प्रमुख स्रोत है।
वर्धन वंश के शासन, वर्धन वंश के शासक किसी जाति के थे, किस जाति के थे, इसको लेकर भी विद्वानों में मतभेद है। हर्षचरित के अनुसार कुछ विद्वानों ने चंद्रवंशीय, क्या चंद्रवंशीय क्षत्रिय मानते हैं, परंतु हेनसांग ने उसे वैश्य, उन्हें वैश्य माना। प्रारंभिक इतिहास की बात करें तो हर्षचरित में हर्ष के पूर्वज का नाम पुष्यभूति बताया गया, जबकि हर्ष के अभिलेखों के अनुसार प्रथम राजा नरवर्धन था और नरवर्धन के, के पश्चात क्रमशः राजवर्धन प्रथम, आदित्यवर्धन, प्रभाकर वर्धन और राजवर्धन द्वितीय शासक बने। हर्ष के पूर्वजों की राजधानी स्थानीय स्थानेश्वर थी और जो नीलकंठ जनपद के अंतर्गत आती थी। इस वंश का पहला महानतम शासक प्रभाकर वर्धन था और जिसने हूणों को पराजित कर हूणों को पराजित कर हूण हरीन केसरी की उपाधि धारण की। राजवर्धन की हत्या के बाद 600 एडी में हर्षवर्धन शासक बना। ये प्रमुख अभिलेख है, इन्हें भी याद रखिएगा। वंशखेड़ा ताम्रलेख लेख, ये तामपत्र लेख एक शाहजहांपुर उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा। हर्षकालीन पदाधिकारियों एवं प्रदेशों का विवरण इसमें देखने को मिलेगा। राजवर्धन द्वारा देवगुप्त देवगुप्त की तथा शशांक द्वारा राजवर्धन की हत्या का विवरण इसमें देखने को मिलेगा। मरकट सागर गांव बालचंद और भट्टा स्वामी को दिए जाने का विवरण मिलता है। मधुबन ताम्रलेख तामपत्र लेख ये मऊ उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा। हर्ष द्वारा श्रावस्ती भुक्ति में सोमकुंडा गांव दान दिए जाने का उल्लेख मिलता है। ऐहोल का अभिलेख हर्ष तथा चालुक्य पुलकेशिन द्वितीय के मध्य युद्ध का वर्णन भी इसमें मिलता है। हर्ष के समकालीन शासक इसमें आप देखें गौड़ नरेश शशांक, कन्नौज नरेश ग्रहवर्मा, कामरूप नरेश भास्कर वर्मन, वल्लभी नरेश ध्रुवसेन द्वितीय, वातापी नरेश पुलकेशिन द्वितीय, उत्तर गुप्त नरेश देवगुप्त। हर्ष के अभियान देखें तो पूर्वी अभियान, पश्चिमी अभियान, सिंध की विजय, पुलकेशिन द्वितीय के साथ युद्ध, कश्मीर तथा नेपाल की विजय, उड़ीसा पर विजय, चीन के साथ दूत मंडल का आदान प्रदान। ठीक है, फिर आप देखेंगे हर्षवर्धन ये 606 से लेकर सैंतालीस तक इसका समय रहता है, 606 से 647 तक एडी है, ठीक है, ईस्वी तक। हर्ष जब गद्दी पर बैठा तो उसके सम्मुख प्रमुख रूप से तीन समस्याएं थी। पहला राजश्री की खोज, दूसरा कन्नौज के उत्तराधिकारी की समस्या और तीसरा वर्धन व मौखरी वंश की सुरक्षा की समस्या। कन्नौज के उत्तराधिकारी की समस्या को लेकर कन्नौज के मंत्रियों एवं राजश्री ने यह निर्णय लिया कि कन्नौज का राजा हर्ष होगा और इस तरह 606 में हर्ष ने कन्नौज को अपनी राजधानी बनाया और यहीं से दोनों राज्यों पर शासन प्रारंभ कर दिया इसने। कश्मीर, पंजाब और कामरूप को छोड़कर लगभग संपूर्ण उत्तर भारत पर हर्ष का शासन आधिपत्य था एक तरह से। फिर आप देखेंगे हर्ष ने सर्वप्रथम पूर्वी भारत का पूर्वी भारत का अभियान किया और कामरूप के भास्कर वर्मन ने हर्ष से मैत्री स्थापित की और शशांक को पराजित कर हर्ष बंगाल पर आधिपत्य स्थापित कर लिया इसने। मगध का शासक उसका अधीनस्थ था। वल्लभी नरेश ध्रुवसेन द्वितीय को पराजित कर अधीन अधीन बनाया और इस प्रकार बंगाल में पुण्यवर्धन से लेकर पश्चिम में आप देखेंगे ब्यास नदी तक हर्ष से ने साम्राज्य विस्तार किया और हर्ष ने सिंध को भी विजय की, सिंध की भी विजय की, जहां का राजा शुद्ध था एवं बौद्ध धर्म धर्म अनुयायी था। ये हर्ष का सबसे महत्वपूर्ण युद्ध वातापी के चालुक्य पुलकेशिन द्वितीय से हुआ था और हर्ष ने कश्मीर और नेपाल तथा उड़ीसा को भी जीता था और चीन के साथ राजनयिक संबंध भी इसने स्थापित किए थे। और आप देखेंगे कि 641 ईस्वी में हर्ष ने एक दूतमंडल चीन भेजा था और चीन से तीन दूतमंडल 641, 643, 646 में हर्ष के दरबार में आए थे। इस तरह आप देखेंगे उत्तर भारत में हिमालय से लेकर दक्षिण में विंध्य पर्वत और नर्मदा नदी तथा पूर्व में कामरूप से लेकर पश्चिम में सौराष्ट्र तक विशाल क्षेत्र हर्ष के प्रभाव में था। ये आप देखें हर्ष का साम्राज्य है, ये मैप में आप लोगों को दिखाई भी दे रहा होगा। ऊपर से आप लोग देखिए, इसमें आपका ये गंधार हो गया, कौन, ये गंधार हो गया, ये आप देखेंगे कश्मीर हो गया, समझ रहे हैं आप लोग। ये आपका वितस्ता नदी हो गई, सिंधु नदी हो गई, विपाशा नदी हो गई, जालधरो, थानेसर, इंद्रप्रस्थ, मथुरा, कन्नौज, यमुना, ये आपकी गंगा नदी, प्रयाग, काशी, पाटलिपुत्र, नालंदा, ये आप देखेंगे पुंडवर्धन, कामरूप, ये आप देखेंगे स्वर्ण सुवर्ण, ये समतट हो गया, ताम्रलिपि, ये बंगाल की खाड़ी हो गई, ये महानदी। फिर यहाँ आएंगे विदिशा, सांची, दसपुर, गालव, उज्जैनी, भारूकच्छ, नर्मदा नदी हो गई, ये ये ताप्ती नदी हो गई। यहाँ बल्लभी, सौराष्ट्र, ये आप देखेंगे अजंता एलोरा की गुफाएं आप लोगों ने सुना होगा, पश्चिमी चालुक्य हो गए यहाँ, यहाँ सूरपारक। फिर आप लोग नीचे आएंगे और नीचे, ये आपका क्या हो गया, पृष्ठपुर, बेगी, तुंगभद्रा नदी, कृष्णा नदी हो गया, ऐहोल, वातापी और वैजंती, ये कावेरी नदी हो गई। यहाँ मदुरई आपका चोल, पांडव, चेर, ठीक है, कावेरी पट्टनम, ये कांची हो गया, महाबलीपुरम, ये अनुराधापुर, ताम्रपर्णी, सिलोन, ये श्रीलंका है, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा एक सामान्य जानकारी के लिए।
फिर आप देखेंगे अगर इस समय की हम लोग शासन प्रणाली की बात करें तो साम्राज्य निर्माता, क्या साम्राज्य निर्माता होने के साथ साथ हर्ष एक कुशल शासक प्रबंधक भी था और शासन का स्वरूप राजतंत्रात्मक था और राजा प्रजावत्सल एवं लोकहितकारी भावनाओं से भरा होता था। राजा देवीय उत्पत्ति में भी विश्वास करता था। और आप देखेंगे हर्ष में सम्राट हर्ष को सभी देवताओं का सम्मिलित अवतार माना गया। राजा का संपूर्ण दिन प्रशासनिक एवं धार्मिक कार्यों के संपादन में व्यतीत होता था और हर्ष की धार्मिक नीतियों के कारण उसे हिंदू काल का अकबर भी कहा जाता है। याद रखिए किसे कहा जाता है? हर्ष को। उसकी धार्मिक नीतियों के कारण हिंदू काल का अकबर कहते हैं। राजा को सहायता देने के लिए एक विशाल मंत्रिपरिषद भी होती थी। हर्षचरित एवं कादम्बरी में विभिन्न प्रकार के सामंतों और मंत्रियों का उल्लेख भी मिलता है जो हर्ष के अधीन रहकर शासन करते थे। और हर्षकालीन प्रशासन पहले से कहीं अधिक सामंती एवं विकेंद्रीकृत था। पदाधिकारियों को नगद वेतन के बदले भूमि खंड प्रदान किया गया जाता था। अधिकारियों को वेतन व पुरस्कार के रूप में सनद जारी सनद जा, जारी कर भूमि देने की सामंती प्रथा को सर्वप्रथम हर्ष ने ही शुरू किया था। किसने? हर्ष ने ही। और न्याय व्यवस्था का सर्वोच्च अधिकारी राजा हुआ करता था। राज्य में शांति व्यवस्था कायम थी और दंड व्यवस्था कठोर थी, जिसके कारण अपराधों की संख्या में कमी हुई। हर्ष के पास एक विशाल एवं सुसंगठित सेना थी। हैनसांग के अनुसार सेना के चारों अंगों की जानकारी मिलती है, परंतु रथों की महत्ता समाप्त हो रही थी इस समय। और सेना का सर्वोच्च अधिकारी स्वयं सम्राट होता था, जिसकी अनुपस्थिति में सेना का संचालन महाबल बलाधिकृत करता था। एक क्वेश्चन आप लोगों से मेरा पूछना है, आप बताइए कठोर दंड होता तो क्या, जो आप देखते हैं कि जब कठोर दंड होगा तो अपराधों की संख्या में कमी आएगी, आपको ऐसा लगता है? तो आप लोग कुछ इसके बारे में बताइएगा कि मतलब डर के मारे मारे आप देखिए कि मान लीजिए फांसी अगर किसी के लिए रख दिया जाए तो लोग कम आप देखिए कि अपराध करेंगे क्या? इसके बारे में बताइए आप लोग थोड़ा विचार, आप लोग समझदार व्यक्ति हैं। अगर इस समय की हम लोग सामाजिक आर्थिक स्थिति की बात करें तो हर्षकालीन समाज वर्णाश्रम व्यवस्था पर आधारित था। चारों वर्णों के अतिरिक्त समाज में अनेक जातियां उपजातियां थीं और ब्राह्मण को सर्व समाज में सर्वोच्च स्थान था। तत्कालीन समाज में सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन वैश्यों व शूद्रों की स्थिति में आया। इन दोनों वर्गों के मध्य दूरी कम होने लगी और इनके द्वारा राजा का पद संभालने का भी उल्लेख मिलता है। जनसंख्या का एक बड़ा वर्ग अत्य अत्यजों का था जो नगर के बाहर रहते थे। अनुलोम प्रतिलोम विवाह, अंतरजातीय विवाह, बहु विवाह, सती प्रथा और बाल विवाह का प्रचलन था, जबकि पर्दा प्रथा पुनर्विवाह के प्रचलन का उल्लेख नहीं मिलता है। इस समय लोग शाकाहारी और मांसाहारी थे, मदिरा पान करते थे, गेहूं व चावल मुख्य खाद्यान्न थे। इस समय स्त्री व पुरुष दोनों आभूषण भी पहनते थे। तो आज भी तो आप देखते हैं कि कई जगह पहनते हैं ना, तो ये भी याद रखिएगा। यहाँ हर्षकालीन केंद्रीय, ये आपकी हर्षकालीन केंद्रीय अधिकारी तंत्र थे। इसमें आप देखेंगे कि छोटे अक्षर हैं, लेकिन बोल देता हूं तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। महासंधि विग्रहिक ये विदेश सचिव होता था। महाबली, महाबली, महाबलाधिकृत ये सेनापति होता था। बृहदस्वर ये आप देखेंगे अश्व सेना अध्यक्ष होता था। कटुक ये आप देखेंगे गज सेना अध्यक्ष होता था। राज्य स्थानीय एवं लोकपाल ये वायसराय होता था। मीमांसक ये आप देखेंगे न्यायाधीश होता था। महापितिहार ये राजमहल का संरक्षक था। आप देखेंगे ये आपका अक्ष पटलिक ये आप देखेंगे रिकॉर्ड क्लर्क होता था। यम चिट्टी ये आप देखेंगे स्त्रियों का संरक्षक होता था। और सर्वगुप्त ये आप देखेंगे गुप्तचर विभाग का सदस्य था। दीर्घ ध्वज राजकीय पिति वेदक था, ठीक है। और ये आप देखेंगे फिर रचनाकारी हो गया आपकी इनकी रचना हर्ष जैसे धावक, ये प्रियदर्शी का, रत्नावली, नागानंद। बाणभट्ट की बात करें तो हर्षचरित, कादम्बरी, पूर्व पीठिका, चंडी शतक, पार्वती परिणय, ठीक है। मयूर की बात करें तो आप देखेंगे कि इसकी सूर शतक इसकी रचना थी। भरथरी की देखें तो श्रृंगार शतक, नीत-, नीतेश तक और वैराग्य शतक। साम्राज्य में आप देखेंगे तो प्रांत, भूति, फिर आप देखेंगे विषय, पाठक और नीचे सबसे ग्राम देखने को मिलेगा। हर्षकालीन भारत की आर्थिक दशा उन्नत थी, यानी कि अच्छी स्थिति में थी। कृषि उद्योग एवं व्यापार अच्छी अवस्था में अवस्था में थे। इस समय लोगों की आजीविका का मुख्य आधार कृषि था। वस्त्र उद्योग उन्नत अवस्था में था। सोने चांदी की मुद्रा के अतिरिक्त कौड़ियों एवं मोतियों का व्यवहार भी मुद्रा के रूप में होता था। भारत दक्षिण पूर्व एशियाई देशों से अपने पूर्वी बंदरगाहों से व्यापार करता था। ताम्रलिपि व भड़ोच उस समय के प्रसिद्ध बंदरगाह हुआ करते थे। निर्यात की मुख्य वस्तुएं सूती वस्त्र, गरम मसाले, हाथी दांत और विलासिता की सामग्री थी, जबकि आयात की मुख्य वस्तुएं सोना, चांदी एवं घोड़ा आदि थी। कुछ समय अपने व्यापार वाणिज्य के लिए काफी प्रसिद्ध थे, जैसे थानेश्वर, मथुरा, उज्जैन। यह भी साहित्यिक दृष्टिकोण से हर्ष का काल समृद्धि एवं संपन्नता का काल था, लेकिन भौतिक प्रमाण इसके विपरीत है और जिनसे यह पुष्ट होता है कि यह काल आर्थिक दृष्टि से पतन का काल था।
क्या था? पतन का काल था। धार्मिक जीवन की अगर आप लोग बात करें तो आप देखेंगे कि धार्मिक जीवन एवं भाषा साहित्य, तो हर्ष के पूर्वज भगवान सूर्य एवं शिव के उपासक थे। हर्ष भी प्रारंभ में शैव धर्म अनुयायी था, परंतु दिवाकर मित्र एवं ह्वेनसांग के प्रभाव से प्रभाव से बौद्ध मतानुयायी हो गया और हर्ष बौद्ध धर्म की महायान शाखा का संपोषक था। अन्य धर्मों में महायान धर्म की उत्कृष्टता प्रदर्शित करने के लिए हर्ष ने कन्नौज में विभिन्न धर्मों और संप्रदायों के आचार्यों की एक विशाल सभा बुलवाई, जिसकी अध्यक्षता आप देखेंगे ह्वेनसांग ने की थी। और इस अवसर पर संघाराम ने में आग लगाने पर हर्ष ने 500 ब्राह्मणों को निष्कासित कर दिया था। बौद्ध धर्म के समर्थक होने के बावजूद भी हर्ष ब्राह्मण धर्म में भी अभिरुचि रखता था। वह हर पांचवें वर्ष प्रयाग में महामोक्ष परिषद का आयोजन करता था। कहते थे कि सब कुछ दान कर देता था। ह्वेनसांग का स्वयं छठे महामोक्ष परिषद में भाग लिया था और हर्ष स्वयं उच्च कोटि का विद्वान था और विद्वानों का संपोषक भी था। उसके काल में अगर आप देखें, उसके काल के काल के प्रसिद्ध विद्वान बाणभट्ट हो गया, मयूर हो गया, मातंग हो गया, दिवाकर आदि थे। फिर आप देखेंगे गुप्तोत्तर कालीन प्रशासनिक व्यवस्था को देख लीजिए। गुप्तोत्तर प्रशासन गुप्त प्रशासनिक ढांचे पर ही आधारित थी, परंतु विकेंद्रीकरण के तत्व ज्यादा प्रबल हो गए थे। प्रशासन में सामंतों का विशिष्ट स्थान हो गया था। हर्ष के काल में सामंतशाही एवं प्रशासनिक विकेंद्रीकरण को ज्यादा बढ़ावा मिला। राजा प्रशासन का सर्वोच्च अधिकारी होता था, जो दैवी उत्पत्ति में विश्वास करता था। राजा की सहायता के लिए एक बहुत बड़ी मंत्री परिषद भी होती थी। मंत्री को सर्वोच्च सर्वोच्च या मंत्री को सचिव अथवा अमात्य कहा जाता था। साम्राज्य का विभाजन आप देखेंगे प्रांत या भुक्ति में हो भुक्ति में किया गया और जिसका शासक राज्य स्थानीय अथवा उप उपरिक कहलाता था। प्रशासन की सबसे छोटी इकाई ग्राम थी। अधिकारियों को आप देखेंगे नगद वेतन की जगह भूमि अनुदान दिया जाता था और नौकरशाही में वंशानुगत तत्व प्रबल हो गए थे और इस काल में दंड विधान कठोर था। गुप्तोत्तर काल में भी राजस्व का प्रमुख स्रोत भूमि कर था और इसके अतिरिक्त आप देखेंगे व्यापारिक मार्गों, बिक्री की वस्तुओं आदि पर भी कर आरोपित किया जाता था। ठीक है, और आप देखेंगे फिर गुप्तोत्तर अगर सामाजिक जीवन की अगर हम बात करें तो समाज वर्णाश्रम व्यवस्था पर आधारित आधारित था। समाज में अनेक वर्ण संकर जातियां एवं उपजातियों का उदय हुआ और ब्राह्मणों को पूर्व पूर्व की भांति समाज में सर्वोच्च स्थान प्राप्त था। ब्राह्मणों द्वारा इस काल में अपने पेशे से इतर व्यवसाय अपनाने के भी साक्ष्य मिलते हैं। इस काल में एक महत्वपूर्ण परिवर्तन वैश्यों एवं शूद्रों के मध्य दूरी कम हो गई और शूद्रों के द्वारा शासनकाल का भी उल्लेख मिलता है। जैसे मत्तीपुर एवं सिंध के राजा शूद्र थे और शूद्रों की स्थिति आप कह सकते हैं कि सुधरी। इस काल में कुछ स्मृतिकारों ने विदेशियों विदेशी आक्रमण एवं सामाजिक दुर्व्यवस्था के समय ब्राह्मणों को शस्त्र धारण करने की छूट दी थी। इस काल में वैश्य भी वैश्य राज्य का मुख्य करदाता बना रहा, परंतु उसकी स्थिति में गिरावट आई। क्षत्रियों के द्वारा शासन कार्य के अलावा कृषि एवं व्यापार का भी कार्य किया जाने लगा। इस काल में सबसे ज्यादा अच्छा प्रभाव शूद्रों की स्थिति पर पड़ा। शूद्रों के सेवा सेवावृत्ति के अलावा अन्य व्यवसाय अपनाने की छूट दी गई। हेनसांग ने शूद्रों का, का खेतीहर वर्ग के रूप में उल्लेख किया है। इस काल में आप देखेंगे अछूतों का एक बड़ा वर्ग था जिसे अत्यंत अत्यज कहा जाता था। ये लोग नगर के बाहर निवास करते थे। इस काल की एक अन्य बुराई थी कि दास प्रथा का व्यापक स्तर पर प्रचलन था। दासों को खरीदा और बेचा भी जा सकता था। दासों का परि पश्चिमी देशों को निर्यात भी होता था। इस काल में स्त्रियों की स्थिति में गिरावट आती है। क्या स्त्रियों की स्थिति गिरती है? समाज में अनुलोम प्रतिलोम विवाह, अंतरजातीय विवाह, बहु विवाह, सती प्रथा, बाल विवाह आदि का प्रचलन होता है। बाल विवाह का प्रभाव स्त्रियों की शिक्षा पर भी पड़ा। केवल कुलीन परिवार की कन्याएं ही शिक्षित होती थी। स्त्रियों को संपत्ति विषयक अधिकार से वंचित रखा गया। उनके लिए अनेक कर्तव्य निर्धारित कर दिए गए। इस काल में अधीनस्थ शासकों तथा अधिकारियों आदि की बे, को वेतन के बदले भूमि अनुदान देने से एक नवीन प्रवृत्ति सामंतशाही का उदय हुआ। सामंत एक जैस एक ऐसा वर्ग था जो प्राप्त भू अनुदान पर बिना श्रम के अपना जीविकोपार्जन करता था। यद्यपि भारत में इसका उदय गुप्त काल में हुआ, परंतु गुप्तोत्तर काल में सामंतवाद अपनी पराकाष्ठा पर पहुंच पर पहुंच गया था। और गुप्तोत्तर काल में आप देखेंगे सामंतों को भू राजस्व की वसूली के अलावा सेना रखने का भी अधिकार दे दिया गया था। और कालांतर में ये सामंत राज्य को चुनौती देने लगे और स्वतंत्र शासक की भांति व्यवहार करने लगे थे। परिणाम स्वरूप विकेंद्रीकरण के तत्व प्रबल हो गए और देश मुस्लिम आक्रमणकारियों के आगे झुक गया। सामंतवाद ने किसानों के शोषण के साथ साथ अंतरजातीय विवाह को व्यापार को आघात पहुंचाया और परंतु सामंतों के विला, विलासी स्वभाव ने स्थानीय शिल्प उद्योग को फलने फूलने का भी मौका भी दिया। फिर आप देखेंगे इस काल में अनुलोम एवं प्रतिलोम विवाह से समाज में अनेक वर्ण संकर जातियों का उदय होता है। अनुलोम विवाह में आप देखेंगे पुरुष उच्च वर्ण का होता था और स्त्री निम्न वर्ण की होती थी। अनुलोम विवाह किस तरह का होता था? इसमें पुरुष उच्च वर्ण का होता था, उच्च जाति का होता था एक तरह से, स्त्री निम्न वर्ण की होती थी। जबकि प्रतिलोम में आप देखेंगे कि इसमें प्रतिलोम विवाह में संतान की सामाजिक स्थिति का पिता और माता से भिन्न होती थी और प्रतिलोम विवाह को घृणा की दृष्टि से देखा जाता था, बुरा भी माना जाता था। समग्र रूप से देखने पर ज्ञात होता है कि इस काल में भी पूर्व की भांति ब्राह्मण एवं क्षत्रिय विशेषाधिकार संपन्न वर्ग बना रहा। वैश्यों की स्थिति में यहाँ गिरावट आई और वही शूद्रों की स्थिति में सुधार होता है। इस समय स्त्रियों की स्थिति निम्न बनी रही और दासों की भी स्थिति खराब क्या रही, खराब थी और भूमि अनुदान के कारण एक नवीन वर्ग एवं व्यवस्था सामंत और सामंतवाद का उदय हो जाता है।
फिर आता है आपका गुप्तोत्तर धार्मिक जीवन। गुप्तोत्तर काल में धार्मिक जीवन किस तरह का रहा, तो आप देखेंगे गुप्तोत्तर काल में हिंदू, बौद्ध और जैन धर्मों के अंदर अंदर अनेक पक्षों का विकास हुआ। तंत्रवाद जैसे संप्रदायों का भी उदय हुआ। धर्म में आडंबर एवं जटिलता पहले से कहीं अधिक बढ़ गई। हिंदू धर्म के अंतर्गत शैव धर्म सर्वाधिक लोकप्रिय था, जबकि बौद्ध धर्म के अंतर्गत महायान शाखा का सर्वाधिक विकास हुआ। जैन धर्म का प्रभाव पंजाब, बंगाल और दक्षिण भारत के कुछ भागों में था और इस काल में सभी धर्मों के अंतर्गत अनेक शाखाओं का विकास तथा धार्मिक क्रियाकलापों की कठोरता का कारण अरब आक्रमणकारियों और इस्लाम ने से अपने धर्म की रक्षा करना था। और शैव धर्म की बात करें तो शिव की प्राचीनतम प्रागैतिहासिक है। और आप देखेंगे नवपाषाणकालीन लोगों ने भूमि की उर, भूमि की उर्वरता बढ़ाने के लिए शिवलिंगों की पूजा की थी और शिव का विकास रुद्र से शिवम के रूप में हुआ। शैव धर्म का उद्गम सैंधव सभ्यता में परिलक्षित होता है, जहां मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक मोहर पर पशुपति शिव का अंकन भी हुआ है। गुप्त काल में आप देखेंगे कि शैव धर्म का अत्यधिक विकास हुआ और गुप्त काल में आप देखेंगे भूमरा एवं खो से एकमुखी शिवलिंग और कमर दंडा से चतुर्मुखी शिवलिंग का साक्ष्य मिलता है। फिर आप देखेंगे गुप्तोत्तर काल में शैव उपासना के अनेक प्रमाण मिलते हैं। हर्ष बौद्ध धर्म स्वीकार करने से पहले शैव मतानुयायी था। कामरूप का भास्कर वर्मन एवं गौड़ नरेश शशांक शैव थे। हेनसांग ने काशी में सौ शिव मंदिरों का उल्लेख किया है। और राजपूत काल में भी शैव धर्म अत्यंत प्रसिद्ध था। पाल, चंदेल, सैनवंशीय शासकों के अभिलेख की शुरुआत पंचाक्षरी मंत्र नमः नमः शिवाय से शुरू होती है। ओम नमः शिवाय आप लोगों सुने ना, उसी की बात हो रही है एक तरह से। दक्षिण भारत से प्रारंभ से ही शैव धर्म की जानकारी मिलती है। संगम साहित्य के प्रमुख रूप से तोलकाप्पियम, शिल्प शिल्पाधिकारम और मणिमेखली नामक ग्रंथों में शैव उपासना के साक्ष्य भी मिलते हैं। सातवीं शताब्दी से लेकर नौवीं शताब्दी के तक दक्षिण भारत में शैव नौ नौ नए नारों के द्वारा नए नारों के द्वारा आप देखें तो इसमें शिव भक्ति का प्रचार प्रसार किया गया। सैकीलार द्वारा रचित शैव ग्रंथ पेरिय पुराण में तिरसठ नयनार संतों का उल्लेख मिलता है, जिसमें प्रमुख थे रूप से अप्पर, तिरु ज्ञान समंदर और सुंदर मूर्ति, मणि वाचगर और महिला नयनार अम अमय यार का नाम भी महत्वपूर्ण है। इसमें शैव संप्रदाय देखेंगे तो शैव संप्रदाय में अगर आप लोग देखें तो संपूर्ण सृष्टि की रचना तीन रत्नों और तीन पदार्थों में किया क्रिया सहयोग से हुई। तीन रत्न आप देखेंगे शिवकर्ता, शक्ति, करण, बिंदु, उत्पादन। तीन पदार्थ पति, शिव, पशु, जीवात्मा और आप देखेंगे पास बंधन। पाशुपत की बात करें तो लंकु लकुलिस शिव का ये अट्ठाईसवां अवतार। इस संप्रदाय के लोग अपने हाथ में लघुद डंडा धारण करते थे। कपालिक भैरव की पूजा अतिवादी, हाथ में नरमुंडों की माला और शरीर पर शमशान की राख लगाते थे। काला मुख कपालिकों से भी ज्यादा अतिवादी कपालों कपालों में भोजन और एवं सुरापान करते थे। वीरशैव या लिंगनपाद, लिंगायत ए अल अल्लभ प्रभु वसव, निष्काम कर्म में विश्वास, जातिपति का खंडन, पुनर्जन्म को नकारा इन्होंने। कश्मीरी शैव या त्रिक दर्शन, दार्शनिक एवं ज्ञान मार्गी संप्रदाय थे। नाथपंथ या सह सहज यान सिद्धि संप्रदाय, मत्स्येंद्र नाथ, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। शैव धर्म के विकास के साथ ही साथ विभिन्न प्रकार की पूजा करने वाले वर्गों का विकास हुआ, जो अपने विचारों एवं सिद्धांतों के अनुसार शिवोपासना करते थे। बावन पुराण तथा शैवागम नामक ग्रंथों में शैव धर्म के प्रमुख रूप से चार संप्रदायों शैव, पाशुपत, कपालिक और कालामुख का उल्लेख मिलता है। शाक्त संप्रदाय, शक्ति को इष्ट देव मानकर पूजा करने वाले संप्रदाय को शाक्त कहा जाता है। मातृ देवी की उपासना को प्राक वैदिक कालीन है, लेकिन शक्ति का उपासना वैदिक कालीन है। वैदिक साहित्य में अदिति, उषा, सरस्वती आदि देव देवियों के विषय में जानकारी मिलती है। देवी के अधिकतर मंदिर पूर्व मध्यकाल के थे, जिसमें जबलपुर में भेड़ाघाट का प्रसिद्ध चौसठ युगनी युगनियों का मंदिर। शाक्त धर्म में श्रीचक्र या चक्र पूजा का विशेष महत्व भी था। फिर आप देखेंगे वैष्णव संप्रदाय, प्राचीन भागवत धर्म ही, ही कालांतर में वैष्णव धर्म में परिवर्तित हुआ और वैष्णव धर्म विष्णु की भक्ति पर आधारित है। गुप्त काल में आप देखेंगे वैष्णव धर्म का विकसित स्वरूप परिलक्षित होता है, जिसमें साहित्य के साथ साथ आप देखेंगे मूर्तियों मंदिरों के में विष्णु की उपासना के संकेत मिलते हैं। हर्ष काल में भी आप देखेंगे वैष्णव धर्म एक लोकप्रिय धर्म रहा, लेकिन इसका सबसे अधिक उत्कर्ष राजपूत काल में हुआ। चंदेल राजाओं ने खजुराहो में विष्णु के कई मंदिर बनवाए। परमार, पाल, सैन राजाओं के काल में भी आप देखेंगे विष्णु के कई मंदिर बने थे। और दक्षिण भारत में आप देखेंगे वैष्णव आंदोलन का प्रारंभ सर्व सर्वप्रथम पल्लवों के राज्य से हुआ। इसके उसके बाद यह दक्षिण भारत के अन्य राज्यों में फैला। दक्षिण भारत में वैष्णव धर्म का प्रचार प्रसार अलवार संतों के द्वारा हुआ, जिनमें आप देखेंगे बारह संत प्रमुख थे। वैष्णव धर्म में विष्णु के दस अवतारों की कल्पना की गई और जिसमें कल्कि दसवां और विष्णु का भविष्य में होने वाला अवतार है। वैष्णव धर्म में पा, पांच रात्रिक मत या फिर आप देखिए व्यूहवाद का उदय हुआ। इसमें भगवान वासुदेव नारायण, उसके पारिवारिक स्वरूप वासुदेव संकर्षण, प्रद्युम्न, अनिरुद्ध की पूजा की जाती थी। इन्हीं चार व्यूह से कालांतर में सोलह उपव्यूह और चार विशेष विभेश्वर उत्पन्न हुए, जिसके फलस्वरूप वासुदेव की चौबीस मूर्तियां स्थापित हुई।
और बौद्ध एवं जैन धर्म की बात करें तो बौद्ध धर्म पूर्ववर्ती काल की तुलना में पतनशील अवस्था में था और इस काल में बंगाल एवं बिहार के पाल शासकों तथा हर्ष ने बौद्ध धर्म को संरक्षण प्रदान किया। बौद्ध धर्म की महायान शाखा का विकास हुआ। बौद्ध धर्म की भांति जैन धर्म में भी अनेक संप्रदाय विकसित होते हैं और जैन धर्म में भी यक्ष यक्षिणियों का महत्व भी बढ़ जाता है। इस काल में जैन धर्म राजस्थान, गुजरात, मालवा और दक्षिण भारत के कुछ क्षेत्र में लोकप्रिय था। फिर आप देखेंगे गुप्तोत्तर आर्थिक स्थिति, और गुप्तोत्तर काल में भी काल में भी अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार कृषि था, एग्रीकल्चर, और उपज का एक चार से एक छठवां भाग राजस्व के रूप में वसूल किया जाता था, टैक्स के रूप में। इस काल में भूमि अनुदान का व्यापक प्रचलन था, जिसमें कृषि संबंधों में बदलाव आता और भूमि अनुदानों के कारण सामंतवाद का विकास होता है। भूमि अनुदानों का एक उद्देश्य जहां परती भूमि को उपजाऊ बनाना था, वहीं दूसरी ओर ब्राह्मणों का समर्थन प्राप्त करना भी था। भूमि का उसकी उत्पादकता आधार पर भी पर वर्गीकरण किया गया था। उत्पादन की स्थानीय इकाइयों द्वारा कृषि के विकास का प्रयास कृषि के विकास का प्रयास किया गया और मुफ्त अथवा निःशुल्क अनुदान में दी गई भूमि को प्राप्तकर्ता द्वारा बेचने या बंधक रखने का अधिकार नहीं था। ठीक है, राज्य द्वारा भूमि की सिंचाई के लिए प्रयास किया जाता था। राजतरंगिणी में कश्मीर के शासक अवंती वर्मन अवंती वर्मन के मंत्री सूर्य द्वारा झेलम नदी पर बांध बनवाने का भी उल्लेख मिलता है। और इस काल में भूमि के माप की कई इकाइयां प्रचलित थीं, जिसमें निवर्तन प्रमुख था। इस काल में आप देखेंगे तो कृषि आधार अर्थव्यवस्था की सामंतीकरण और आत्मनिर्भर ग्रामीण अर्थव्यवस्था के बावजूद आंतरिक और बाह्य व्यापार प्रणाली जीवंत रही। पूर्वी तट पर ताम्रलिपि और पश्चिमी तट पर आप देखेंगे देवल, भड़ोच, खंबात इस काल के प्रमुख बंदरगाह थे। इन बंदरगाहों के माध्यम से भारत का मध्य एशिया और दक्षिण पूर्व एशिया से व्यापार भी होता था। भारत द्वारा सूती वस्त्र, मसाले, हाथी दांत की वस्तुएं और अन्य विलासिता की वस्तुओं का भी निर्यात किया जाता था, यानी कि बेचा जाता था। जबकि भारत आयात खरीदता क्या था? सोना, चांदी, मूंगा और घोड़ा। इस काल में बाह्य व्यापार से ज्यादा विकास आंतरिक व्यापार का होता है और विशेषकर नए नए शिल्पों का उदय होता है। कन्नौज, मथुरा, बयाना से देश के दूसरे भागों के लिए व्यापारिक मार्ग जाते थे। अनेक छोटे छोटे राज्यों के उदय से अंतर्राज्यीय व्यापार को नुकसान पहुंचा और इन राज्यों द्वारा मार्ग कर के अलावा अन्य प्रकार के करों ने अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय व्यापार को हतोत्साहित किया। इस काल में सिक्कों की कमी व्यापार वाणिज्य के ह्रास को इंगित करती है। साधारण लेन देन में कौड़ियों का प्रयोग किया जाता था इस समय। गुप्तोत्तर काल में शिल्पी विभिन्न श्रेणियों में संगठित होते थे, जो एक ही व्यवसाय करने वाले संगठन होते थे। और बंगाल क्षेत्र मलमल के लिए प्रसिद्ध था, मालवा क्षेत्र उत्तम नील के लिए और अफीम के लिए था, गुजराती सूती वस्त्र के लिए प्रसिद्ध था गुजरात। मुद्राएं व्यापारिक श्रेणियों एवं मुहरों के अभाव और तथा अनेक शिल्प नगरों के उजड़ने से यह सिद्ध होता है कि इस काल में व्यापार वाणिज्य के पतन के साथ साथ समाज उत्तरोत्तर किसी मूलक होता जा रहा था। तो ये आपका हो जाता है मौर्य उत्तर काल खत्म हो जाता है। क्या हो जाता है? मौर्य उत्तर भी आपका काल खत्म हो जाता है।
अब हमें बात करनी है जो दक्षिण भारत में भी आपका प्राचीन भारत में क्या इतिहास की क्या परंपराएं रहीं, कौन-कौन से वंश रहे हैं, उस पर बात करेंगे। बकाटक वंश के बारे में आप लोगों ने सुने होंगे, वातापी का चालुक्य वंश, चालुक्य इनके बारे में सब में पल्लव वंश, ठीक है। तो इन सब पर हम लोग एक ओवरव्यू आपका चोल साम्राज्य के बारे में आप लोग सुने होंगे, तो इस पर क्या करेंगे, एक ओवरव्यू हम लोग उसमें भी लेंगे। और आपके कोई सवाल हो तो आप लोग बताइएगा, कुछ सुझाव हो तो उन्हें भी बताइएगा, ठीक है। हम लोग अगली क्लास में मिलते हैं, आप लोग एंजॉय करते रहिए।